ब्रह्म कमल के चमतकारी रहश्य नमबर एक ब्रह्म कमल ही वह पुश्प था जिस पर भगवान सीव ने जल छिड़क कर भगवान गडेश को जीवित किया था इसलिए यह पूल जीवन देने वाला है नमबर दो ब्रह्म कमल साल में सिर्फ एक रात के लिए चंद्रमा की रोश्णी में खिलता है जो पूरी रात खिला रहता है और सुबह होते ही मुर्जा जाता है नमबर तीन हिमाले में मौझूद इस पवित्र ब्रह्म कमल को जो भी व्यक्ति खिलता हुआ देख लेता है उस व्यक्ति की किस्मत बदल जाती है नमबर चार ब्रह्म कमल महादेव का सबसे प्रीव पुष्प है इसलिए केदारनात में भगवान की प्रतिमा पर इसको चड़ाया जाता है नमबर पांच एक बार भगवान विष्णू हिमाले में आये और महादेव को एक हजार पुष्प अरपित किये लेकिन एक पुष्प कम हो गया तब भगवान विष्णू ने महादेव को अपनी आँख चड़ा दी थी जिससे महादेव प्रसन्न हुए और भगवान विष् हरार महादेव